हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। तो फ्रेंड्स, आज हम लोग इस वीडियो में Jcert class5 का मैथ का क्वेश्चन को हल करेंगे। तो पिछले वीडियो में हम लोग यहाँ तक जो है ना क्वेश्चन को हल कर लिए थे। ये आपका पाँच नंबर का क्वेश्चन था, ठीक है, ये घटाव है। अब आगे हम लोग छः नंबर का क्वेश्चन को हल करेंगे। तो अगर आपने इससे पहले वाला वीडियो को नहीं देखे हैं अभी तक, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, उस लिंक को क्लिक करके आप देख सकते हैं, या फिर प्लेलिस्ट बना हुआ है, प्लेलिस्ट में जाके चेक करके देख सकते हैं, ठीक है। देखिए छः नंबर क्वेश्चन में कहता है यहाँ पर बिजली के तार का दो बंडल है जिसमें क्रमशः पचहत्तर मीटर चालीस सेंटीमीटर तथा बिरासी मीटर छियासठ सेंटीमीटर तार है। दोनों बंडल में कुल कितना बिजली का तार है? तो यहाँ पर देखिए पहला बंडल में पचहत्तर मीटर चालीस सेंटीमीटर का तार है और दूसरा बंडल में जो है ना बिरासी मीटर छियासठ सेंटीमीटर का तार है। तो इसमें बोल रहा है कि दोनों बंडल में कुल कितना होगा, तो दोनों बंडल का पूछ रहा है, दोनों को जोड़ देंगे, पता चल जाएगा कुल, ठीक है। तो चलिए पहले इस क्वेश्चन को कॉपी में उतारते हैं, फिर कॉपी में बनाते हैं, ठीक है। आपको भी इस क्वेश्चन को कॉपी में उतार लेना है, उसके बाद ही बनाना है। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने क्वेश्चन को कॉपी में उतार लिया है। देखिए Jcert class 5 Math, और देखिए ये वीडियो का छठा पार्ट है, इससे पहले पांच पार्ट वीडियो अपलोड हो चुका है। तो चलिए इसको सीधा हल करते हैं। देखिए यहाँ पर क्या करना है, तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर लिखेंगे पहला तार का बंडल, पहला तार का बंडल बराबर कितना है, तो देखिए यहाँ पर दिया हुआ है पचहत्तर मीटर चालीस सेंटीमीटर, पचहत्तर मीटर चालीस सेंटीमीटर, ठीक है। और दूसरा वाला नीचे हम लिखते हैं, दूसरा तार का बंडल बराबर, देखिए दूसरा तार का बंडल कितना है, बिरासी मीटर छियासठ सेंटीमीटर। तो यहाँ पर लिखेंगे बिरासी मीटर छियासठ सेंटीमीटर। अब यहाँ पर नीचे में क्या करना है, देखिए जो निकालने बोल रहा है उसको लिखना है, दोनों बंडल में कुल कितना बिजली की तार है, तो यहाँ पर लिख देना है कुल बिजली, कुल बिजली की तार बराबर, तो यहाँ पर क्या करेंगे इसको जोड़ देंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पर सेंटीमीटर सेंटीमीटर, तो नीचे में आपका सेंटीमीटर आएगा। छः को जीरो से जोड़ेंगे छः हो जाएगा, छः चार दस का जीरो हासिल आपका एक रह जाएगा, हासिल इसके साथ अब जोड़ देंगे, ठीक है। पाँच दो सात हासिल एक, यहाँ का हासिल, तो पाँच दो सात हासिल एक जोड़ देने पर आठ हो जाएगा, तो यहाँ पर आठ लिख देंगे, मीटर है यहाँ पर मीटर लिख देना है, ठीक है।
अब यहाँ पर आठ सात पंद्रह, तो यहाँ पर पंद्रह हो जाएगा। तो देखिए इस तरीके से एक सौ अंठावन मीटर छः सेंटीमीटर इतना आ गया इस क्वेश्चन का आंसर। मतलब दोनों बंडल में कुल बिजली की तार कितना है, एक सौ अंठावन मीटर छः सेंटीमीटर, ठीक है। यहाँ पर लिख सकते हैं दोनों बंडल, दोनों बंडल, दोनों बंडल में, ठीक है, दोनों बंडल में कुल बिजली की तार इतना है। चलिए ये हो गया आपका आंसर, आप इसको देख लीजिए, नोट कर लीजिए। फिर बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखिए सात नंबर। रहीम ने 225 किलोमीटर 350 मीटर की दूरी बस से तथा 115 किलोमीटर 750 मीटर की दूरी ट्रेन से तय किया। रहीम ने कुल कितना दूरी तय किया? तो चलिए इसको भी हम लोग बनाते हैं। देखिए बहुत ही आसान है, ज़्यादा हार्ड क्वेश्चन नहीं है, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स क्वेश्चन क्या कहता है, रहीम नाम का एक लड़का है जो कि बस के द्वारा इतना दूरी तय करता है और ट्रेन के द्वारा इतना दूरी तय करता है। तो रहीम के द्वारा कुल कितना दूरी तय हुआ, बस वही बताना है आपको। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको लिखना है रहीम बस के द्वारा, रहीम बस के द्वारा तय की गई दूरी बराबर देखिए कितना दिया हुआ है, 225 किलोमीटर और 350 मीटर। तो यहाँ पर लिखते हैं 225 किलोमीटर और कितना दिया है 350 मीटर, 350 मीटर, ठीक है। अब यहाँ पर आपको लिखना है रहीम ट्रेन के द्वारा, रहीम ट्रेन के द्वारा, ट्रेन के द्वारा तय की गई दूरी बराबर, देखिए ट्रेन में कितना दूरी तय की, तो 115 किलोमीटर, तो यहाँ पर 115 किलोमीटर लिखेंगे। उसके बाद देखिए 750 मीटर, तो 750 मीटर की जगह हम लिखेंगे। अब यहाँ पर लिखेंगे, देखिए रहीम ने कुल कितना दूरी तय किया, तो यहाँ पर लिखना है रहीम द्वारा तय की गई कुल दूरी, बराबर यहाँ पर क्या करना है, जोड़ देना है। मीटर को मीटर के साथ जोड़ेंगे तो मीटर होगा, जीरो जीरो जोड़ने पर जीरो आएगा, पाँच पाँच दस का जीरो हासिल एक रहेगा, सात तीन दस हासिल एक, ग्यारह का एक हासिल आपका एक रहेगा। किलोमीटर किलोमीटर के साथ जोड़ेंगे तो किलोमीटर ही रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए पाँच पाँच दस हासिल एक यहाँ का तो ग्यारह हो गया, ग्यारह का एक फिर आपका हासिल एक रह गया, दो और एक तीन हासिल एक चार और दो और एक तीन, तो इतना हो गया इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर, ठीक है। तो देख लीजिए इसको और अपना कॉपी में इसको उतार लीजिए, बना लीजिए, ठीक है। फिर बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो देखिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन आ गया अब एट नंबर। इसमें कहता है एक दर्जी के पास 460 मीटर 60 सेंटीमीटर धागा है, उसने कपड़े की सिलाई में 428 मीटर 70 सेंटीमीटर धागा उपयोग कर लिया, दर्जी के पास कुल कितना धागा शेष बचा। तो देखिए इसमें जो है ना एक दर्जी है जो कि इसके पास कितना कपड़ा है, तो 460 मीटर और फिर 60 सेंटीमीटर इतना लंबा धागा है। अब इसी धागा से उस दर्जी ने 428 मीटर 70 सेंटीमीटर धागा क्या कर लिया, उपयोग कर लिया, मतलब उसको खर्च कर दिया, ठीक है। तो कहता है कितना बचा उस दर्जी के पास धागा, तो निकालना है, बहुत ही सिंपल है, इसमें इसको घटा देंगे पता चल जाएगा, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर लिखते हैं हल, ठीक है। अब यहाँ पर लिखना है सबसे पहले दर्जी के पास कुल धागा, इसे लिखना है इस तरीके से, ठीक है। दर्जी के पास कुल धागा कितना है, देखिए 460 मीटर और 60 सेंटीमीटर, तो 460 मीटर और फिर 60 सेंटीमीटर। तो देखिए अब यहाँ पर लिखना है दर्जी द्वारा उपयोग किया गया धागा, ऐसे लिखना है, दर्जी के द्वारा उपयोग धागा। तो कितना उपयोग किया गया, देखिए 428, 428, 428 मीटर, ठीक है, 428 मीटर और 70 सेंटीमीटर और 70 सेंटीमीटर। अब यहाँ पर नीचे लिखना है दर्जी के पास कुल शेष धागा। तो क्या करेंगे, इसमें घटा देंगे, ऊपर वाला में नीचे वाला को घटा देंगे, हो जाएगा आंसर। सेंटीमीटर के नीचे सेंटीमीटर है तो यहाँ पर भी सेंटीमीटर लिख लेंगे। क्लियर है? जीरो में जीरो घटाएंगे तो जीरो रहेगा। अब छः में सात तो नहीं घटेगा, ध्यान दीजिएगा थोड़ा यहाँ पर, छः में सात नहीं घटेगा तो आपको मीटर से कैरी लेना होगा। सेंटीमीटर है ये साठ और आपको लेना किससे है, मीटर से। तो यहाँ मीटर से अगर कैरी लीजिएगा तो एक मीटर अगर जाएगा तो एक मीटर का मतलब होता है एक सौ सेंटीमीटर। तो यहाँ से एक मीटर गया उसका मतलब एक सौ सेंटीमीटर गया, तो साठ पहले से है और एक सौ आया तो एक सौ साठ हो गया। ठीक है, तो यहाँ पर आपका कितना हो गया एक सौ साठ, यहाँ पर ऊपर में लिख देते हैं एक सौ साठ। अब यहाँ पर इससे घटाना है, नया वाला से, पुराना वाला से नहीं। जीरो में जीरो घटेगा जीरो आएगा। अब देखिए छः में तो सात नहीं घटेगा, तो यहाँ पर देखिए एक है, दोनों मिला के सोलह बना लेते हैं। तो सोलह में सात घटाते हैं तो कितना हो जाता है, नौ बच जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर नौ लिख देते हैं। मीटर के नीचे में आपको मीटर ही लिख देना है। अब देखिए चूँकि हम लोग यहाँ से कैरी लिए थे, यहाँ दस बना था, फिर यहाँ से कैरी लिए थे, यहाँ सोलह बना, तो यहाँ पर अभी नौ बचा है क्योंकि एक तो चल गया था कैरी के रूप में, यहाँ नौ बचा, दस बना था ना, तो दस में एक गया तो नौ बचा, नौ में आठ घटेगा तो एक आ जाएगा। क्लियर है। अब यहाँ पर बचा पाँच, पाँच में दो घटाइए तो पाँच में दो घटेगा तो कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। यहाँ पर चार में चार घटेगा जीरो आ जाएगा, जीरो लिखना जरूरी नहीं है। ठीक है, तो इकतीस मीटर नब्बे सेंटीमीटर उस दर्जी के पास कुल धागा शेष बचा। ठीक है, तो यही हो गया इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर। तो आप इसको देख लीजिए, नोट कर लीजिए अपना कॉपी में। ठीक है, फिर बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। तो चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखिए नौ नंबर। देखिए इसमें कहता है एक व्यक्ति पचासी किलोमीटर 500 मीटर की यात्रा में 500 किलोमीटर 700 मीटर बस से करता है तथा शेष भाग ट्रेन से करता है। बताएं कि वह व्यक्ति ने ट्रेन से कितना दूरी यात्रा तय करता है। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर क्वेश्चन कहता है कि पचासी किलोमीटर 500 मीटर की यात्रा जो है ना, ये टोटल यात्रा है उस व्यक्ति का, जिसमें से 50 किलोमीटर और 700 मीटर बस से करता है, बाकी जो है वो ट्रेन से करता है। तो इसमें कहता है बताएं कि वह व्यक्ति ने ट्रेन से कितना दूरी यात्रा किया। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर जो है ना कुल यात्रा में आपको क्या करना है, बस का यात्रा को घटा देना है, आपका ट्रेन का यात्रा निकल जाएगा। तो चलिए यहाँ पर लिखते हैं पहले हल। अब यहाँ पर लिखना है व्यक्ति, व्यक्ति का कुल, व्यक्ति का कुल यात्रा बराबर कितना है, देख लीजिए पचासी किलोमीटर, पचासी किलोमीटर और फिर कितना है पाँच सौ मीटर, पाँच सौ मीटर। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर बस के द्वारा कितना दूरी तय करता है, पचास किलोमीटर और सात सौ मीटर। ठीक है, वह व्यक्ति, तो यहाँ पर अब लिखेंगे व्यक्ति बस के द्वारा तय की गई दूरी, यहाँ पर तय की गई दूरी लिख सकते हैं या फिर यात्रा की गई दूरी बराबर कितना हो जाएगा, देखिए पचास किलोमीटर और सात सौ मीटर, तो पचास किलोमीटर सात सौ मीटर इतना दूरी तय किया किससे, बस से, ये बस वाला है, ठीक है, व्यक्ति बस के द्वारा तय की गई दूरी इतना है। तो अब आपको निकालना क्या है, ट्रेन के द्वारा तय की गई दूरी, तो यहाँ पर लिखेंगे व्यक्ति ट्रेन के द्वारा तय की गई दूरी, तो कितना होगा, देखिए यहाँ पर करना क्या आपको घटा देना है, मीटर में मीटर, यहाँ पर आपको मीटर ही लिख देना है। जीरो में जीरो घटेगा तो जीरो आएगा, फिर जीरो में जीरो घटेगा तो जीरो आएगा, और इधर देखिए पाँच में अब सात नहीं घटेगा, तो क्या करना होगा, यहाँ से कैरी लेना होगा। तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पर पहले से पाँच सौ है और किलोमीटर से एक आ रहा है मीटर के पास, मतलब एक हज़ार मीटर आ रहा है, पहले से पाँच सौ है और अभी जा रहा है यहाँ से एक हज़ार, तो कितना हो जाएगा पंद्रह सौ मीटर, ठीक है। तो देखिए जीरो में जीरो घटेगा तो जीरो आ गया, जीरो में जीरो घटेगा तो जीरो आ गया, और पंद्रह में सात घटा तो यहाँ पर आठ लगा देंगे, ठीक है। अब ध्यान दीजिए यहाँ से कैरी लिए थे तो चार बचा, चार में जीरो घटेगा तो चार रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पर आठ है, आठ में पाँच घटेगा तो तीन आ जाएगा, ठीक। और यहाँ पर देखिए किलोमीटर है तो यहाँ पर किलोमीटर लिखना है, किलोमीटर देख लीजिएगा इसको अच्छे से, ठीक है, और अपना कॉपी में इसको बना लीजिए। चौंतीस किलोमीटर आठ सौ मीटर, ये हो गया इस क्वेश्चन का आंसर। तो आप इसको देख लीजिए, नोट कर लीजिए अपने कॉपी में। और एक लास्ट क्वेश्चन बचा हुआ है दस नंबर का, तभी आपका लेंथ लंबाई से रिलेटेड जितना भी क्वेश्चन है वो सारा समाप्त हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स ये लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है। देखिए इसमें कहता है एक कछुआ एक दिन में एक किलोमीटर पाँच सौ मीटर चलता है, जबकि एक खरगोश एक दिन में तीन किलोमीटर चार सौ मीटर चलता है। कछुआ से खरगोश कितना अधिक दूरी तय करता है? तो चलिए यहाँ पर इसको भी बनाते हैं। सबसे पहले आपको लिखना है कछुआ द्वारा, कछुआ द्वारा तय की गई, कछुआ द्वारा तय की गई दूरी, दूरी एक दिन में, ठीक है, कितना है देखिए एक किलोमीटर पाँच सौ मीटर, तो एक किलोमीटर पाँच सौ मीटर ठीक है। हालांकि खरगोश वाला पहले लिखते तो ज़्यादा अच्छा होता, ठीक है, बनाने में सुविधा होता। अच्छा चलिए एक बार लिख लेते हैं। अब यहाँ पर लिखेंगे खरगोश, खरगोश द्वारा तय की गई दूरी बराबर, खरगोश कितना दूरी तय किया है देखिए तीन किलोमीटर चार सौ मीटर, तो तीन किलोमीटर और चार सौ मीटर इतना दूरी तय कौन किया है, तो खरगोश किया है। अब क्या करना है, खरगोश का दूरी जो है वो ज़्यादा है कछुआ से, तो कछुआ को नीचे लिखेंगे और खरगोश को ऊपर में लिखेंगे। तो इसको यहाँ पर अरेंज करके लिख देते हैं। देखिए खरगोश, खरगोश द्वारा तय की गई, तय की गई दूरी बराबर कितना है, खरगोश तीन किलोमीटर चार सौ मीटर, तो यहाँ पर लिखेंगे तीन किलोमीटर चार सौ मीटर। अब कछुआ वाला नीचे लिखेंगे, कछुआ, कछुआ द्वारा तय की गई दूरी, तो कितना है देखिए एक किलोमीटर पाँच सौ मीटर, तो एक किलोमीटर पाँच सौ मीटर। अब इसको क्या करना है, यहाँ पर नीचे एक लाइन लिख देना है, खरगोश, खरगोश द्वारा अधिक तय की गई दूरी बराबर कैसे होगा, यहाँ पर घटा देंगे, आपका आंसर निकल जाएगा। ठीक है, घटाने पर आंसर आ जाएगा। देखिए मीटर में मीटर घटेगा तो मीटर ही रहेगा, जीरो में जीरो घटेगा जीरो आएगा, जीरो में जीरो घटेगा तो जीरो आएगा। अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, चार में तो पाँच नहीं घटेगा, तो आपको किलोमीटर से पैंचा लेना पड़ेगा, हासिल लेना पड़ेगा, ठीक है, या फिर बोल सकते हैं कैरी लेना पड़ेगा। तो यहाँ पर मीटर है, यहाँ पर किलोमीटर है, तो अगर यहाँ किलोमीटर से एक हासिल लीजिएगा तो पूरा पूरा एक हज़ार मीटर जाएगा। पहले से यहाँ पर चार सौ मीटर है और फिर एक हज़ार आ जाएगा, तो कितना हो जाएगा, चौदह सौ हो जाएगा, चौदह सौ मीटर हो जाएगा। ठीक है, तो चौदह सौ में पाँच सौ घटाइएगा तो कितना आएगा, देखिए दो जीरो से दो जीरो घटेगा दो जीरो आ जाएगा। अब यहाँ पर चौदह में पाँच घटेगा तो नौ आ जाएगा, नौ सौ मीटर। ठीक है, अब किलोमीटर के नीचे किलोमीटर है तो यहाँ पर किलोमीटर देना होगा।
अब यहाँ पर तीन के पास दो बचा है, दो में एक घटेगा तो यहाँ पर एक आ जाएगा। ठीक है, तो देखिए इस तरीके से एक किलोमीटर नौ सौ मीटर खरगोश द्वारा अधिक दूरी तय किया गया। किससे? तो खरगोश से।
तो बस यही हो गया इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर। ठीक है, तो चलिए फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही रहने देते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, समझ में आया तो वीडियो को लाइक करिएगा, और यदि आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ साथ में बेल आइकन का नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी मैं आगे वाला क्वेश्चन को अपलोड करूँ तो सबसे पहले उस वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं अगला वीडियो में इसका अगला क्वेश्चन को लेकर। तब तक के लिए bye, thank you for watching this video.